काफ़ी लोगों ने ये पूछा है कि क्या अंगूर खा सकते हैं। हरा वाला जो अंगूर है आप देख सकते हैं, ठीक है, ये हरा वाला अंगूर है, क्या ये खा सकते हैं? खा सकते हैं तो कितना खा सकते हैं diabetes के मरीज़? तो आज के वीडियो में मैं इसके बारे में बताऊंगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर anupam ghose है, मैं एक diabetes Coach हूं और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। आज मैं आप लोग को बताऊंगा अगर आपको diabetes है तो क्या आप अंगूर खा सकते हैं, और अगर खा सकते हैं तो कितना खा सकते हैं और कैसे खा सकते हैं। लेकिन इस वीडियो को पूरा देखना बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे लोग जो है वो सिर्फ फास्टिंग रीडिंग और पीपी रीडिंग देखने के लिए आते हैं। अगर आप फास्टिंग रीडिंग देखेंगे और पीपी रीडिंग देखेंगे, वो सिर्फ मेरा रीडिंग है। इस रीडिंग से आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। आपको फ़ायदा होगा जो इन्फॉर्मेशन मैं वीडियो के दौरान देता हूँ उसको सुनोगे तो आपको फ़ायदा मिलेगा। अगर आप मेरा रीडिंग देखोगे तो उससे आपको कोई फ़ायदा नहीं, ज़ीरो ज़ीरो फ़ायदा मिलेगा। मेरा रीडिंग से आपको कोई फ़ायदा नहीं। फिर बार बार रिपीट कर रहा हूँ, अगर आप चाहते हैं कि इस वीडियो से कुछ सीखे तो वीडियो को पूरा देखना ज़रूरी है, चाहे कितना ही लंबा क्यों ना हो, क्योंकि पूरे वीडियो में मैं कुछ ना कुछ ऐसा इन्फॉर्मेशन देता हूं, अगर आप वो मिस कर गए तो आपको कोई बेनिफिट नहीं होगा इस वीडियो से, ठीक है। आपको ये वीडियो बेकार ही लगेगा। तो वीडियो पूरा ज़रूर देखिए, स्किप मत करिए, बहुत अच्छा इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। तो बहुत सारे लोगों ने पूछा है कि क्या अंगूर खा सकते हैं, आज बताऊंगा। अभी आप टाइम देख सकते हैं दस बज के तीन मिनट हो गया है, ठीक है। तो एक ब्लड sugar रीडिंग सबसे पहले करते हैं। ये मेरा फास्टिंग ब्लड sugar होगा। आज देखते हैं मेरा फास्टिंग कितना आता है। तो ये जो है ग्लूकोमीटर बिल्कुल रेडी है। एक प्रिक कर लिया हमने, खून भी आ गया है और ये काउंटडाउन शुरू। तो आप देख सकते हैं कि मेरा फास्टिंग जो है 145 है, ठीक है। मेरा फास्टिंग हमेशा हाई रहता है, इससे आपको टेंशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी ये टाइम इन रेंज में है। और यही चीज़ मैं आप लोग को सिखा रहा हूँ कि फास्टिंग हाई होने से कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। टाइम इन रेंज में रहना बहुत ज़रूरी है, 70 से लेके 180 तक। आज मैं आप लोग को बताऊंगा कि अंगूर खाना है तो कैसे खाना है और कितना खाना है, ठीक है। सबसे पहले अंगूर के न्यूट्रिशन के बारे में जान लेते हैं। अंगूर जो है इसको मैंने मेजर करके लिया है 100 ग्राम। तो 100 ग्राम अंगूर में आपको 70 कैलोरीज के आसपास मिलेंगे। इसमें 17-18 ग्राम कार्बोहाइड्रेट मिलेगा, 17-18 ग्राम कार्बोहाइड्रेट जो कि काफ़ी ज़्यादा है। साथ ही साथ इसके ग्लाइसेमिक लोड भी काफ़ी हाई है, 53 है। वैसे 53 तो लोअर कैटेगरी में आता है, लेकिन लोअर कैटेगरी में भी हायर साइड में है, ठीक है। 55 तक हम लोअर कैटेगरी तक मानते हैं, लेकिन ये 53 इसकी ग्लाइसेमिक इंडेक्स है।
काफ़ी हाई है, कार्बोहाइड्रेट कंटेंट 18 है, ठीक है। और सबसे ख़ास बात जो आपको जानना है, जो कोई नहीं बताएगा आपको, कि इसमें जो है फ्रुक्टोज़ के अलावा इसमें आपको ग्लूकोज़ भी मिलेगा। जी हाँ, इसमें आपको फ्रुक्टोज़ के अलावा ग्लूकोज़ भी मिलेगा और इसकी रेशियो जो है ऑलमोस्ट वन इस टू वन होती है, या फिर ग्लूकोज़ ज़्यादा भी हो सकता है। अगर अंगूर खट्टा है तो ग्लूकोज़ ज़्यादा भी हो सकता है और फ्रुक्टोज़ कम होगा। तो अगर आप अंगूर खाएंगे तो आपकी sugar लेवल बढ़ाएगा। diabetes के मरीज़ अंगूर खाएंगे तो बढ़ाएगा, और 100 ग्राम से ज़्यादा तो diabetes के मरीज़ को बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। अगर कोई भी diabetes के मरीज़ 200 ग्राम अंगूर खाएगा उसकी sugar लेवल 200 के ऊपर जाएगा। ये मेरे से लिखवा लीजिए, आज ये मेरे से लिखवा लीजिए। अगर कोई भी sugar के मरीज़ 200 ग्राम अंगूर खाएगा उसकी sugar लेवल 200 के ऊपर जाएगा। जिसकी भी sugar अनकंट्रोल्ड है उसकी sugar लेवल 200 के ऊपर जाएगा। तो आपको 200 ग्राम अंगूर कभी नहीं खाना है। अंगूर खाना है तो 100 ग्राम से ज़्यादा नहीं खाना है, लेकिन 100 ग्राम अंगूर भी खाएंगे तो भी इसमें ग्लूकोज बहुत है और ग्लूकोज बहुत जल्दी ब्लड में मिल जाता है, sugar में कन्वर्ट हो जाता है, ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाता है, जिससे कि आपकी sugar लेवल बढ़ा हुआ आता है, ठीक है। लेकिन इसका क्या मतलब है कि क्या अंगूर नहीं खाए diabetes के मरीज़? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल खा सकते हैं, लेकिन 100 ग्राम से ज़्यादा नहीं खाना है, क्योंकि 100 ग्राम में 18 ग्राम कार्बोहाइड्रेट मिलेगा जो कि एक diabetes के मरीज़ टॉलरेट कर सकते हैं। लेकिन सिर्फ अंगूर खाएंगे तो sugar बढ़ेगा। तो अब सवाल ये है कि अंगूर को कैसे खाना है वो भी बता देते हैं। अभी पहले इसको साइड करते हैं, टाइम आप देखते रहिएगा। तो ये 100 ग्राम अंगूर मैंने लिया है। मैंने बादाम जो है 20 ग्राम बादाम को मैंने पीस लिया, ठीक है। 20 ग्राम बादाम में आपको 10 ग्राम फैट मिलेगा और 4 ग्राम कार्बोहाइड्रेट और 4 ग्राम प्रोटीन। इसको मैंने पीस लिया है ऐसे, देखिए 20 ग्राम। इसमें 120 कैलोरीज के आसपास आपको मिलेंगे। तो ये बादाम भी मैं इसमें अंगूर में डाल दूंगा ऐसे करके, ठीक है। ये देखिए, ठीक है। मैंने ये एक और चीज़ लिया है, इसमें क्या है, इसमें है कोकोनट फ्लेक्स। तो कोकोनट फ्लेक्स भी मैं ये छोटे चम्मच का 2 चम्मच मिला लूँगा, ठीक है। एक चम्मच और ये कोकोनट फ्लेक्स, इसमें भी आपको हेल्दी फैट, थोड़ा बहुत कार्बोहाइड्रेट भी मिल जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ इसमें मैं मिलाऊंगा अमूल फ्रेश क्रीम, इसमें भी आपको हेल्दी फैट मिलेगा, ठीक है। तो ये भी थोड़ा सा डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा सा डालेंगे बस। और इसको आप अच्छी तरह से मिला लेंगे और एक बढ़िया सा मेरा ब्रेकफास्ट हो जाएगा, ठीक है। ये इसको अच्छी तरह से ऐसे मिलाएंगे और बहुत ही बेहतरीन एक डिश हो जाएगा आपका। और ये आप ट्राई कर सकते हैं ब्रेकफास्ट में। अगर आप नवरात्र का फास्ट रख रहे हैं तो भी ले सकते हैं, इफ्तारी में ले सकते हैं, ठीक है।
और इससे आपकी sugar लेवल उतना नहीं बढ़ेगा जितना सिर्फ अंगूर खाने से बढ़ता है। ठीक है, तो अंगूर का मज़ा आप ले सकते हैं। तो आज आपने सीख लिया कि अंगूर को कैसे खाना है। ठीक है, इसको मैं अभी खाता हूँ और फास्ट फॉरवर्ड करके आपको दिखा देते हैं। तो दोस्तों मैंने 100 ग्राम अंगूर खा लिया है। ठीक है, अंगूर को कैसे खाना है ये आज मैंने आपको सिखा दिया है। ज़्यादातर लोगों को ये मालूम ही नहीं है कि अंगूर में ग्लूकोज भी होता है और इनफैक्ट ग्लूकोज ज़्यादा होता है। ठीक है, बहुत सारे लोगों को लगता है कि अंगूर में फ्रुक्टोज होता है और आपकी sugar लेवल नहीं बढ़ाएगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अंगूर खाने से आपकी sugar लेवल तुरंत बढ़ेगा और दो घंटे बाद भी बढ़ा हुआ ही रहेगा। अंगूर 100 ग्राम से ज़्यादा नहीं खाना है। 200 ग्राम खाएंगे तो 200 के ऊपर sugar जाएगा। अगर आपको diabetes है 100 ग्राम से ज़्यादा मत खाइए। साथ ही साथ फैट के साथ मिला के खाइए, प्रोटीन के साथ मिला के खाइए तो sugar नहीं बढ़ेगा। ठीक है, अभी जो टाइम हो रहा है दस बज के तेरह मिनट है। मैं आप लोग से दो घंटे बाद फिर से मिलूँगा बारह बज के तेरह मिनट के आसपास और देखूंगा कि मेरा sugar लेवल कितना आता है। तो दोस्तों एग्जैक्टली दो घंटा हो चुका है मुझे 100 ग्राम अंगूर खाए हुए। अभी आप टाइम देख सकते हैं बारह बज के चौदह मिनट हो गया है। तो अभी मैं अपना ब्लड sugar चेक करूंगा और ये मेरा पीपी ब्लड sugar होगा। ठीक है, तो देखते हैं अभी कितना आता है। ये मैंने ग्लूकोमीटर लगा दिया है और ये देख सकते हैं बिल्कुल रेडी है। ये हमने ब्रेक कर लिया और ये खून आ गया और ये काउंटडाउन शुरू। तो आप देख सकते हैं कि मेरा फास्टिंग 145 था और मेरा जो पीपी है अंगूर खाने के बाद 134, 134, ये अच्छी तरह से देख लीजिए। ठीक है, 140 से कम आ गया, फास्टिंग से कम आ गया। तो ये चमत्कार कैसे हुआ? दूसरे लोग अंगूर खाते हैं तो sugar बढ़ जाती है, ये चमत्कार कैसे हुआ? मेरा कैसे कम आ गया? diaafit diet के कारण। अगर आप diaafit diet को फॉलो करेंगे तो आपकी sugar नहीं बढ़ेगी, कम आ जाएगा। आपको diaafit diet में हम सिखाते हैं कि कैसे आपको फूड कंबाइन करके खाना है। प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फैट, ये तीनों चीज़ को जब आप मिला के खाएंगे तो अंगूर भी खा सकते हैं और अंगूर खा के आपको sugar लेवल, आपका sugar लेवल जो है नहीं बढ़ेगा। देखिए आपके सामने मैंने किया, फास्टिंग ज़्यादा था लेकिन बीपी बिल्कुल नॉर्मल रेंज में आ गया है। वही ग्लूकोमीटर है, वही है, सब कुछ वही है। तो आप ये नहीं कह सकते कि ग्लूकोमीटर ख़राब है, ठीक है। लेकिन ज़्यादातर लोग जो है सिर्फ इसी रीडिंग के ऊपर निर्भर रहते हैं, वो एच बी वन सी नहीं कराते हैं, वो फास्टिंग इंसुलिन टेस्ट नहीं करते हैं। अगर कोई भी इंसान सिर्फ इसके ऊपर निर्भर रहेगा तो वो बहुत बड़ा गलती कर रहा है। उसको H B one C check करनी चाहिए। अगर एच बी वन सी सात के ऊपर है तो उसको बहुत नुकसान होने वाला है, उसकी किडनी डैमेज हो सकता है, उसका लीवर डैमेज हो सकता है, आंखों की रोशनी जा सकता है, न्यूरोपैथी हो सकता है, ठीक है। एच बी वन सी कराना बहुत अनिवार्य है। साथ ही साथ फास्टिंग इंसुलिन चेक करना बहुत ज़रूरी है। कई बार होता है कि आपकी इंसुलिन जो है वो बहुत ज़्यादा रहता है, एच बी वन सी कम रहता है। अगर इंसुलिन बहुत ज़्यादा है तो आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस है और आपको दिक्कत हो सकती है, हार्ट अटैक हो सकता है। इंसुलिन रेजिस्टेंस के कारण हार्ट अटैक होता है। तो इसीलिए ये दो टेस्ट ज़रूर करिए। diaafit diet को ज़रूर फॉलो करिए। diaafit diet क्या है? एक सिस्टम है, एक प्रोसेस है, कैलकुलेशन है, जिसमें आपको सबसे पहले टोटल डेली एनर्जी एक्सपेंडिचर लेना है। उसका जो है 26% या उसके नीचे आपको कार्बोहाइड्रेट से लेना है। 1.5 से लेके 2 ग्राम पर केजी बॉडी वेट आपको प्रोटीन से लेना है और जो रिमेनिंग कैलोरीज है आपको हेल्दी फैट से लेना है। अगर आप diaafit diet को फॉलो करेंगे तो आप अंगूर भी खा सकते हैं, लेकिन अगर आपको diabetes है 100 ग्राम से ज़्यादा नहीं खाना है आपको। 100 ग्राम से ज़्यादा खाएंगे तो आपकी sugar 200 के ऊपर जाएगा अगर आपको diabetes है। लेकिन diaafit diet को फॉलो करेंगे तो 100 ग्राम अंगूर खाइए, इस तरह से खाएंगे तो आपकी sugar लेवल नहीं बढ़ेगा। ये डिश ट्राई करिए, नीचे कमेंट में ज़रूर बताना आपका sugar लेवल कितना आया अंगूर खाने के बाद। अगर आपका कोई भी सवाल है, अगर आपका कोई भी सवाल है न्यूट्रिशन के बारे में, कुछ भी डाउट है जो आपको नहीं समझ में आता है, तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, diabetes DARBAR में जुड़ सकते हैं। आजकल diabetes DARBAR जो है diaafit App में लगता है। diaafit App को download करिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको diaafit App का link मिल जाएगा। Google Play Store से diaafit App को download करिए, वहाँ पे आप diabetes DARBAR में enroll करिए। Diabetes DARBAR हर मंगलवार रात को 9 बजे लगता है, उस पे enroll करिए। मात्र 999 में आप enroll कर सकते हैं। और आपका कोई भी न्यूट्रिशन के, अ, संबंधित सवाल हो, diabetes के संबंधित सवाल हो, इंसुलिन रेजिस्टेंस को लेके सवाल हो, आप diabetes DARBAR में जुड़ के मेरे साथ सवाल कर सकते हैं। हर सवाल का जवाब मैं देता हूं diabetes DARBAR में। तो आप लोग जल्दी से जल्दी diaafit App को download करिए, diabetes DARBAR में जुड़िए और हर सवाल का जवाब आपको वहाँ पे मिलेगा। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि लोगों को जो है अंगूर कैसे खाना है वो मालूम नहीं है। कुछ लोग ऐसे वीडियोस बना के दिखा रहे हैं कि अंगूर खाने से sugar बढ़ जाती है और लोग घबरा जाते हैं। ऐसा नहीं है, आप भी अंगूर खा सकते हैं। अंगूर में विटामिन सी होता है, मिनरल्स होता है, ठीक है, एंटीऑक्सीडेंट होता है जो आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छा है, अंगूर ज़रूर खाइए, लेकिन कैसे खाना है वो मैंने आज आपको सिखाया है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। अगर वीडियो यहाँ तक देख लिया, अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से एक लाइक कर दीजिए, इससे मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है इस तरह के वीडियोस बनाने के लिए। और अगर चैनल में पहली बार आए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दे, क्योंकि इस चैनल में आपको इस तरह के वीडियोस मिलते रहेंगे। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से भी आपने कुछ ना कुछ अच्छा सीखा होगा। मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ, तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।